Hello friend, स्वागत है आपका Anvit Guru में। इस वीडियो में मैं आपको PF account में KYC update कैसे करते हैं उसके बारे में बताऊंगा। KYC में हमारे driving licence, ration card, Aadhaar card, PAN card, voter ID, ये सभी चीज़ें आती हैं। इस वीडियो के माध्यम से अपने PF account में ये सभी डॉक्यूमेंट की डिटेल फिल करना सीखेंगे। अगर आप लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। सबसे पहले हम लोग अपने गूगल क्रोम को ओपन करेंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ पर PF online लिख करके उस पर ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ पे लिख के आ रहा www.epfoindia.gov.in पर क्लिक करेंगे। इसको हम क्रॉस करके हटा देंगे। फिर हम लोग यहाँ से KYC member पे जाएंगे। प्रोसेसिंग हो रही है हमारी। फिर हम इसको डेस्कटॉप मोड पर लगा लेंगे। यहाँ हम अपना UAN number और पासवर्ड इंटर करेंगे और कैप्चा कोड इंटर करेंगे। उसके बाद लॉगिन करके यहाँ आ जाएंगे अंदर। हम लोग यहाँ पर KYC देखेंगे। KYC हमारा मैनेज के ऑप्शन में होता है, तो हम मैनेज को क्लिक करके KYC में क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे प्रोसेसिंग हो रही है। यहाँ पे आप देखिए ये सब ऑप्शन दिए गए हैं नंबर वाइज 1 2 3 4 5 6 और भी है यहाँ पर नीचे। यहाँ पे हम लोग डिटेल को फिल करेंगे। सबसे पहले हमारी बैंक डिटेल है, यहाँ पर बैंक डिटेल को हम लोग फिल करेंगे। फिर उसके बाद PAN card, आधार कार्ड। मैं यहाँ आपको बैंक डिटेल PAN card detail और आधार डिटेल भरकर बताऊंगा और जो भी आप भरना चाहते हैं वो आप अपने अनुसार भर सकते हैं अपनी KYC में। बैंक डिटेल में आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर, कैंडिडेट नेम यानी कि आप अपना नाम डालेंगे और IFSC code. PAN card में आप अपना पैन नंबर डालेंगे और अपना नेम एंटर करेंगे और आधार कार्ड में आप अपना आधार कार्ड का नंबर और अपना नेम यहाँ एंटर करेंगे। ये सभी डिटेल आप एंटर करने के बाद आप सेव कर सकते हैं। सेव बटन यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर आप सेव करेंगे तो ये सब आपकी डिटेल जो है वो डाउन साइड सब सीक्वेंस में सेव हो जाएगी और आपको दिखाई भी देगी कि आपने कौन कौन सी डिटेल फिल की हुई है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।